नमस्कार, स्वागत है आपका सुदर्शन न्यूज में। आपके साथ मैं हूँ रंजना शर्मा। अब हम आपको उन देशभक्तों की आप बीती बताने जा रहे हैं जो 14 अगस्त के दिन श्रीनगर के लाल चौक पर पहुँचे ताकि 15 अगस्त को तिरंगा फहराया जा सके। लेकिन इन देशभक्तों पर पुलिस और स्थानीय लोगों का कहर इस कदर बरपा जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाए। दरअसल श्रीनगर पहुँचने के बाद इन देशभक्तों ने ठहरने के लिए वहाँ होटल बुक किया, लेकिन रात में ही वहाँ पुलिस ने दबिश देकर देशभक्तों को परेशान करने की कोशिश की, तिरंगे का अपमान किया। यही नहीं, श्रीनगर पुलिस के जवानों ने इन देशभक्तों के साथ मारपीट भी की। देश हमारा है, कश्मीर हमारा है, श्रीनगर हमारा है, लाल चौक हमारा है, तो तिरंगा फहराने में परहेज क्यों, लोगों को दिक्कत क्यों है? कुछ देशभक्त जब 15 अगस्त के मौके पर वहाँ तिरंगा फहराने गए तो उनको सलामी नहीं दी गई, उनकी हौसला अफजाई नहीं की गई, वहाँ की स्थानीय पुलिस ने बदसलूकी की। यही नहीं, श्रीनगर पुलिस के जवानों ने इन देशभक्तों की किसी अज्ञात थाने में जाकर शिकायत दर्ज करवाई। इसके बाद 500 मीटर दूरी पर यह थाना है और यहाँ ले जाकर इनकी मारपिटाई भी की गई। आइए आपको सुनवाते हैं इन देशभक्तों की आप बीती को और आप ही सुनिए कि किस तरह से श्रीनगर के अंदर एक बड़ा खामियाजा इन लोगों को भुगतना पड़ा। जब देश हमारा है तो तिरंगे का विरोध करने वाले श्रीनगर के ये लोग कौन होते हैं, एक बार इनकी आप बीती सुनिए।
एक देशभक्त और अच्छा नागरिक बनने से ज़्यादा खुशी होती है राष्ट्रीय के ध्वज को फहराने में। हमारा राष्ट्रीय ध्वज केवल वह नहीं है जिसे कुछ लोग राजनीतिक अंदाज से देखते हैं, बल्कि हमारा राष्ट्रीय ध्वज वह है हमारा राष्ट्रीय की एकता का प्रतीक है। और इसी राष्ट्र की एकता की भावना लेकर कुछ नौजवान छात्र जो कि ग्रेटर नोएडा के रहने वाले हैं 15 अगस्त के दिन श्रीनगर के लाल चौक पर जा पहुँचे राष्ट्रीय ध्वज को फहराने के लिए। उन्हें नहीं पता था कि उन पर किस तरह की मुसीबतों का पहाड़ टूटने वाला है। मुसीबतों से बेखबर होके बुलंद हौसले के साथ वो जा पहुँचे लाल चौक पर। आइए जानते हैं उनसे कि क्या कुछ उनके साथ हुआ लाल चौक पर, उन्हीं की जुबानी। आइए जानते हैं इस नौजवान छात्र से जो कि श्रीनगर लाल चौक पर गए थे राष्ट्रीय ध्वज फहराने के मकसद से, क्या कुछ उनके साथ हुआ, इन्हीं की जबानी हम जानते हैं। आप सबसे पहले अपना नाम बताइएगा।
मेरा नाम विशाल कुमार है।
विशाल जी, आप श्रीनगर लाल चौक पर किस मकसद से गए थे, वहाँ जाके आपको किन परिस्थितियों का सामना करना पड़ा, क्या कुछ आपके साथ हुआ, आप हमें थोड़ा विस्तार में बताएँ।
देखिए, हम वहाँ पर ध्वजारोहण के लिए 15 अगस्त को लाल चौक पर ध्वजारोहण के लिए गए थे, लेकिन जब हम लोग वहाँ पर पहुँचे तो लगभग रात्रि आठ बजे नया कश्मीर नाम का होटल था, उसमें हम लोग रुके थे। रात्रि आठ बजे के समथिंग में कुछ पुलिस वाले, जम्मू कश्मीर के जो पुलिस के जवान थे, वो लोग अंदर घुसे और हम चार, हम लोग दो रूम में शिफ्ट थे, हम चार साथी, तो रूम के अंदर घुसे, उन्होंने बोला आपकी तलाशी लेनी है।
तो असल से क्या वो मतलब आप जैसे ही होटल में चेक इन किए, चेक इन करते के साथ ही पुलिस वाले वहाँ पहुँच गए?
जी जी, जैसे हम लोग कुछ देर मतलब दस मिनट हुआ होगा, इससे ज़्यादा नहीं हुआ था, दस मिनट होते ही वो लोग घुस गए। और घुसते ही उन्होंने बोला आपकी चेकिंग करनी है। हमने बोला जी सर बिल्कुल कीजिए। उन्होंने हमारा पहले मोबाइल जब्त कर लिया। मोबाइल जब्त करते ही उन्होंने हमारे बैग की तलाशी ली। बैग तलाशी में हमारे देश का तिरंगा था, वो मिला। मिलते ही उन्होंने पैर से रौंदने की कोशिश की। जैसे हम लोगों ने इस चीज़ का विरोध किया कि सर इसे पैरों में लगेगा, हमारे राष्ट्र का ध्वज है, उन्होंने कहा है दूसरे पुलिस वालों को देकर कि इसे जला दो।
आ, जैसे कि आप बताएँ, अपना नाम बताइएगा।
मैं अमन त्यागी हूँ, सूरजपुर का रहने वाला हूँ।
अमन जी, आप भी इस मिशन में इनके साथ थे?
जी।
ठीक है, आप हमें बताएँ, जैसे कि अभी आशुतोष ने बताया कि पुलिस वाले ने राष्ट्रध्वज को पैर के नीचे कुचलने के लिए कहा, यहाँ तक कि उसे जलाने तक के लिए भी कहा, तो उसके बाद आपकी क्या मनोदशा थी और आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया थी?
मैम, उन्होंने पहले तो हमारा झंडा बिल्कुल जलाना शुरू कर दिया, हमने उनसे छीन लिया था। उस टाइम हमने अपना झंडा छीन लिया था।
मतलब क्या आप बोलना चाह रहे हैं उन्होंने झंडे पे ऑलरेडी फायर कर दी थी कि करने वाले थे?
मैम, फायर कर ही जा, मतलब उन पर लाइटर था, जलाने वाला जो लाइटर होता है वो लाइटर था, उससे जला रहे थे, हमने उनसे छीना वो झंडा।
अच्छा, उसके बाद क्या हुआ?
मैम, उसके बाद उन्होंने हमें मारना शुरू कर दिया। बोल रहे थे कि अगर तुम इधर झंडा फहरा दोगे तो इंडिया से ये इंडिया नहीं, ये पाकिस्तान रहेगा, मतलब ये पाकिस्तान है, ये इंडिया नहीं बन सकता है।
जी अच्छा, आपका नाम?
सौरभ सैनी।
सौरभ सैनी जी, आप इस मिशन में क्या पूरे मिशन में इनके साथ ही थे?
जी।
तो इस पूरे मिशन के दौरान क्या हुआ, जैसे कि जब आ, पुलिस वालों ने बैग चेकिंग की और झंडे को पैर के नीचे कुचलने के लिए कहा और फायर करने के लिए कहा, उसके बाद और क्या-क्या अत्याचार और क्या-क्या चीज़ हुई जो आपने फेस की?
जी। जी, उसके बाद जो उनके वहाँ कांस्टेबल थे, उन्होंने अपने डीएसपी राशिद को फ़ोन किया।
हम्म, हम्म।
वहाँ पे उनके डीएसपी राशिद आए, उन्होंने कही आप यहाँ किस मकसद से आए? मैं जी कल हमारे देश का आज़ादी का दिवस है, हम इसमें यहाँ तिरंगा फहराना आए।
नौजवान छात्रों के बुलंद हौसले को देखते हुए मैं इन सब के लिए, इनके सम्मान के लिए, देश के सम्मान के लिए एक ही बात कहना चाहूँगी, टकरा जाए हमसे कोई, किसमें इतना दम है, हिंदुस्तानी माँ का बेटा है, जग में किससे कम है, गीदड़ भपकियों से डर जाए वो भारत माँ का संतान नहीं, शेर है हम इस दुनिया के, शायद तुमको इसकी पहचान नहीं। वीडियो जर्नलिस्ट चंदन के साथ रश्मि अग्रवाल, सुदर्शन न्यूज़, नोएडा।
तो ये आप बीती आपने सुनी, चेकिंग करने पहुँचे थे, तलाशी अभियान चला रहे थे। ऐसा ही तलाशी अभियान अगर अलगाववादियों के खिलाफ भी चलाते तो पत्थरबाजी की समस्या नहीं बढ़ती। ऐसे ही तलाशी अभियान अगर आतंकवादियों के खिलाफ चलाते तो लगातार आतंकी गतिविधियों में इजाफा नहीं होता। इसी पर आज हम चर्चा करेंगे कि क्यों तिरंगे का अपमान किया गया और क्यों इन देशभक्तों को लाल चौक पर तिरंगा नहीं फहराने दिया गया। ये लोग हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, विशाल और उनके दोस्त। सबसे पहले आप सभी का स्वागत करती हूँ और सुदर्शन न्यूज की तरफ से आप सभी को एक धन्यवाद भी दूँगी कि आपने एक नजीर पेश की और सलाम भी करती हूँ आपको कि आपने इतना हौसला दिखाया कि लाल चौक पर जाकर एक संदेश युवाओं को दिया जा सके कि कश्मीर भारत का ही अभिन्न अंग है। जो आपके साथ अनुभव रहा, वहां आप गए, आपके साथ जो बदसलूकी हुई, मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को वो बताएँ। सबसे पहले विशाल आपसे जानना चाहूँगी।
मैम मैं बता दूँ, हम लोग यहाँ से तेरह तारीख को जंतर मंतर से दोपहर साढ़े बारह बजे के करीब रवाना हुए थे जम्मू कश्मीर के लिए।
हम्म।
तो बाई ट्रेन से हम लोग गए थे और चौदह तारीख को हम लोग पहुँच गए थे। लगभग तीन चार बजे करीब हम लोग नया कश्मीर होटल की तलाश में श्रीनगर पहुँच चुके थे।
जी।
तो हम लोगों ने नया कश्मीर नाम का होटल है ठीक लाल चौक के सामने, वहाँ पर उस होटल में हम लोगों ने रूम लिया, दो रूम लिया था।
हम्म।
और फिर हम लोग नहाया धोआ कर बाहर निकले और बाहर निकल कर हम लोग जैसे खाना खाकर अंदर घुसे, लगभग दस मिनट भी नहीं हुआ होगा, लेकिन कुछ ही दस मिनट के आसपास में कुछ पुलिस वाले अंदर घुस जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अब पुलिस वाले जब अंदर घुस
तो, तो आपके वहां पहुंचने की और जो आपका कार्यक्रम था कि आप लाल चौक पर जाकर 15 अगस्त के दिन तिरंगा फहराएंगे, तो क्या इस बारे में जानकारी थी किसी को?
जी, इस विषय को लेकर हमने आज से दो महीना पहले ही भारत के गृह मंत्री माननीय श्री राजनाथ सिंह जी को भी पत्र लिखकर भेज दिया था, दो, दो बार लिखकर भेज दिया था और माननीय मुख्यमंत्री जो जम्मू कश्मीर की हैं उनको भी अवगत करवा दिया था और गौतम बुद्ध नगर जो सांसद डॉक्टर महेश शर्मा और केंद्रीय मंत्री हैं उनको भी हम लोग मिलकर और लेटर देकर अवगत करवा दिया था कि सर हम जा रहे हैं, अनुमति पत्र दिया था कि सर हमें अनुमति चाहिए, लेकिन वहां से कोई भी जवाब नहीं आया हमें।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। तो आपके और साथी भी हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले मैं आपका नाम जानना चाहूंगी।
आशुतोष मिश्रा नाम है मेरा।
जी। तो आशुतोष, जिस तरह से आपके सहयोगी बता रहे हैं कि आप गए थे वहां पर, अनुमति मांगी, तो अनुमति पत्र आपको नहीं मिला, बावजूद इसके जब आप गए तो किसी तरीके की सुरक्षा आपको मुहैया कराई गई या क्या आपने वहां जाके देखा कि एक तरीके का भेदभाव आपको झेलना पड़ रहा है?
जी, हमें किसी भी प्रकार की सुरक्षा यहाँ से नहीं दी गई। हम जब स्टेशन से उतरे तो हमने वहाँ से टैक्सी बुक की। वहाँ पे हर 300 200-300 मीटर की दूरी पर चेकिंग हो रही थी हमारे हमारी। वहाँ पे हमारे बैग चेक किए जा रहे थे।
सिर्फ आपकी हो रही थी या बाकी भी और लोग जो थे उनकी भी हो रही थी?
नहीं, वहाँ पे गाड़ियाँ तो काफ़ी कम चल रही थी तो हमने इस मतलब ज़्यादा देख नहीं पाया, लेकिन हमारी हर जगह चेकिंग हो रही थी।
हम्म।
और एक तरह से आप देखें कि मतलब वहाँ की जो पुलिस थी वो हमें देख के घूर घूर रही थी और पूछ रही थी ये आए कहाँ से हैं।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने मतलब हर जगह चेकिंग की। उसके बाद जब हम पहुँच गए तो उन्होंने टैक्सी ड्राइवर था उसने बताया कि कल यहाँ पे पंद्रह अगस्त है तो पंद्रह अगस्त को यहाँ पे बंद रहता है।
हम्म।
ये पत्थरबाजों का इलाका है, चिनैनी और अनंतनाग के बीच में बताया कि पत्थरबाजों का इलाका है, यहाँ पे पत्थरबाजी होती है, तो कल आप पंद्रह अगस्त के दिन आप अपने होटल से बाहर नहीं निकलना क्योंकि सुरक्षित नहीं रहेगा।
हम्म।
यहाँ पे पत्थरबाजी होती है और यहाँ पे मतलब जितने युवा हैं वो भटके हुए हैं अपनी राह से, पत्थरबाजी करते हैं।
हम्म।
तो हमने कहा ठीक है, हम हमने वहाँ पे
तो तो क्या इस पत्थरबाजी का सामना आपको भी करना पड़ा?
नहीं नहीं तब वहाँ पे बंद था, तब तो पत्थरबाजी नहीं हुई, लेकिन अगले दिन जो था जब हम निकल रहे थे तो हमारी गाड़ी को पंद्रह अगस्त को जो हमें छोड़ा गया दोपहर में, जब हम गाड़ी से निकल रहे थे तो अब वो हमें इस तरह से देख रहे थे कि जैसे हमें मतलब हमने कोई जुर्म करके बाहर निकल रहे हों।
हम्म। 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 जी। हम्म।
और फिर हमारी सुरक्षा को देखते हुए वहाँ का उनका जो जो हमारा ड्राइवर था उसने अनंतनाग ना ले जाके हमें बाईपास से निकाला, इस डर से कहीं हम पे हमला ना हो जाए।
हम्म। ये जो हमले का डर था, इसका मतलब ये है कि पहले से चीजें प्लान थी। आप हमारे आपका नाम जानना चाहूँगी, आपका नाम?
सौरभ सैनी नाम है मेरा।
तो सौरभ, आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो डर की बात आप कर रहे हैं कि पहले से ही वहां पर आपको ऐसा महसूस हुआ कि आपके ऊपर हमला हो सकता है, तो क्या ये आपको वहां पर जाकर जब हम ऑब्जर्वेशन की बात करते हैं, लगा आपको कि ये सारी चीजें पहले से प्री प्लान है, लोगों को पता है कि आप वहां आने वाले हैं, उसके बाद ऐसी तैयारी पहले से कर रखी है?
इसके बारे में तो ये हमें पता है क्योंकि हम वहाँ जब पहुँचे थे पब्लिक हमें बड़े ध्यान से देख रही थी क्योंकि उस समय छुट्टी खत्म हो जा चुकी थी।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगस्त अगस्त महीने में चौदह तारीख को हम पहुँचे थे तो पब्लिक होटल भी और जो वहाँ की पब्लिक थी बड़े हमें ध्यान से देखा गया था कि चौदह अगस्त को यहाँ पर क्यों आए हैं, किस मिशन से आए हैं, ये हमसे बड़ी तसल्ली से देखा गया था उन्हें।
हम्म। हम्म।
फिर चौदह तारीख को हमने वहाँ पर होटल लिया। होटल के बाद में हमने एक दो घंटे आराम करा। आराम करने के बाद में हम खाना खाने गए। खाना खाने के बाद जैसे ही हमारे पाँच दस मिनट बाद वहाँ पुलिस आती है।
हम्म।
पुलिस हमारे बैग चेक करते, बैग में हमारा तिरंगा झंडा निकलता है।
हम्म।
झंडा निकलने के बाद में वहाँ थे डीएसपी राशिद।
हम्म।
डीएसपी राशिद आई क्योंकि जो उनके कांस्टेबल थे उनको फ़ोन, उन्होंने फ़ोन किया डीएसपी राशिद को, वो वहाँ पर आई। वो कहने लगे आप यहाँ किस किस उद्देश्य से आए?
हम्म।
हमने उनको बताया कि कल पंद्रह अगस्त है, हम आठ बजे यहाँ तिरंगा फहराएँ, फहराएंगे।
हम्म।
उसके लिए हमने उन्हें बताया कि हमने माननीय राजनाथ सिंह से परमिशन भी मांगी थी और आपके सीएम साहब से भी परमिशन मांगी थी, आपके पुलिस कमिश्नर साहब से भी परमिशन मांगी थी।
हम्म।
तो उन्होंने कहा आप क्यों आए, आप उन्हें ही भेज देते।
हम्म।
तो उसके बाद में उन्होंने डीएसपी राशिद ने एक दूसरे कांस्टेबल को हमारा तिरंगा दिया।
हम्म।
उन, उन्होंने पहरे में कुचला, उन्होंने कहा कि इस तिरंगे को आग लगा दो।
ए, ए, एक सेकंड, मतलब जो डीएसपी राशिद थे उन्होंने तिरंगा कुचला?
हाँ नहीं, उन्होंने अपने कांस्टेबल को दिया कैसे,
हम्म। और कांस्टेबल का कुछ नाम आप कुछ पता आपको कि उसके बारे में जानकारी, उसका नाम क्या था?
एक का नाम हामिद ऐसे था।
नहीं उसका नाम
एक का नाम आबिद था और जो जिसने हमारी रिपोर्ट लिखी थी उनका नाम अहमद था।
हाँ, एक का नाम आबिद था और एक का नाम अहमद था।
अहमद,
जी।
जी, आ, आपसे भी आपका अनुभव जानना चाहूंगी।
हाँ।
मैम मैं अमन त्यागी सूरजपुर से रहने वाला हूँ।
हम्म। हम्म।
मैम हम जैसे कि तेरह अगस्त को अपने आवास से निकले थे, बारह बजे हम जंतर मंतर पर पहुंच गए थे। उसके बाद हम सीधे बाय ट्रेन जम्मू कश्मीर पहुँचे। फिर उधर के पहुँचने के बाद मैम हम श्रीनगर पहुँचे। श्रीनगर में हमने नया होटल लिया, मतलब नया नाम से होटल था, नया कश्मीर नाम से होटल था। मैम हम कुछ देर आराम करके शाम को होटल में जाते हैं खाना खाने के।
हम्म। जी।
खाना खाने के बाद जैसा हम आते हैं, पाँच मिनट भी मुश्किल से हुई होंगी, पुलिस वाले आ जाता।
पुलिस वालों की दबिश वहाँ पर है, कानून व्यवस्था के ऊपर सवाल और भेदभाव किस बात का?
जी। बहुत मैम भेदभाव बहुत ज़्यादा है उधर, बहुत ज़्यादा है मैम।
हम्म भेदभाव बहुत ज़्यादा है। हमारे साथ बशीर अहमद साहब जुड़ गए हैं, नेता हैं एनसी के। अहमद साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका सुदर्शन न्यूज़ में।
जी thank you.
Ahmad साहब, हमारे साथ कुछ देशभक्त बैठे हुए हैं जो 15 अगस्त के दिन लाल चौक पर तिरंगा फहराना चाहते थे, लेकिन विडंबना यह है कि वहाँ पर जो स्थानीय पुलिस है सहयोग नहीं दिया, तिरंगे को कुचल रहे हैं, जलाने के लिए बोल रहे हैं, गलत रिपोर्ट दर्ज करवा दी, मार पिटाई की गई। क्या हो रहा है ये सब? और विपक्ष में होने के नाते आप क्या कर रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं कहूँगा अगर ऐसा कुछ हुआ है तो ये गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए था।
हम्म।
आ, किसी के खिलाफ इस तरीके से पेश आना। लेकिन जहाँ तक मेरी अपनी नॉलेज है, मैं उस दिन यहीं पे था 15 अगस्त को।
हम्म।
एक दो आ, उस दिन की के इंसिडेंट्स है जिनका मैं खुद गवाह हूँ। एक इंजीनियर रशीद साहब ने यहाँ पे जुलूस निकालने की कोशिश की, बख्शी स्टेडियम की तरफ जाने लगे थे, उनको पुलिस ने दबोचा, गिरफ्तार किया और काफी मार पिटाई हुई।
हम्म।
बिल्कुल मेरे जहाँ मैं रहता हूँ, जिस क्वार्टर घर में रहता हूँ, उसके सामने ये वाकया हुआ।
हम्म।
उसके बाद और भी कोई ग्रुप आया था जो लाल लाल चौक की तरफ जाने की जिन्होंने कोशिश की। जहाँ तक मेरा अपना इंफॉर्मेशन है, उनको अब्दुल्ला ब्रिज के पास ही उनके साथ भी इसी किस्म का व्यवहार किया गया।
हम्म।
तीसरा कोई जेके एल एफ वालों ने भी कोई माइसमा से कोई जलसा निकालने की कोशिश की गई तो उनके साथ भी इसी तरह का व्यवहार किया गया। उस दिन मेरे ख्याल में यहाँ पुलिस कोई भी रिस्क नहीं लेना चाह रही थी, क्योंकि आपको पता है हाइपर सेंसिटिव एरिया है। अगर यहाँ पर थोड़ा भी ढील दी जाए, कहीं से मिलिटेंटों का अटैक का खतरा होता है, कहीं स्थानीय लोग निकले, उन्होंने किसी के साथ जाति की तो एक इशू बन जाने का खतरा था। हो सकता उस चीज को सामने रखते हुए, यहाँ के हालात को देखते हुए थोड़ी बहुत।
ले, लेकिन बशीर साहब, बशीर साहब देखिए हालात जो हैं, मैं आपकी हर बात को सुन रही हूँ, लेकिन कश्मीर के हालातों का ही एक यहाँ पर एक्सक्यूज क्यों दे दिया जाता है? कश्मीर भारत का हिस्सा है, इसमें कोई दौराहे नहीं। अगर देशभक्त चाहते हैं वहाँ तिरंगा फहराना तो इसमें बुराई क्या है? उसमें क्यों हालात बिगड़ेंगे?
देखिए मैडम, आपको पता नहीं यहाँ कितने हालात खराब है। यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन किन हालात से दो चार है, यहाँ पे किस तरह से लोग अपने इस एडमिनिस्ट्रेशन को चला रहे हैं, वो हम लोगों को ही समझ आता, हम लोग जानते हैं।
तिरंगा फहराने से हालात खराब? हम्म।
और उस दिन तिरंगा जगह जगह फैलाया गया, वहाँ से वहाँ से आ...
चलिए चलिए, तो हालात खराब है। खैर लेकिन ये हालात खराब क्यों हैं और क्यों हालातों को इतना बदतर बना दिया गया कि झंडा फहराने के लिए भी रोक लगाई जा रही है? बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया बशीर साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए। देखिए, आप लोग जिस हौसले के साथ गए थे उस हौसला अफजाई के लिए सलाम करता है सुदर्शन न्यूज आपको, लेकिन जो आपके साथ हुआ इसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। राजनीतिक गलियारों में लोग अलग-अलग तरीके से तर्क दे रहे हैं कि वहां हालात खराब है। भले ही हम यहाँ स्टूडियो में बैठे हैं, लेकिन सवाल ये उठा रहे हैं कि हालात खराब करने वाले यही राजनीतिक लोग हैं जो ऐसे तर्क देते हैं। क्योंकि आपके साथ बदसलूकी हुई है, आप लोग अपनी आप बीती हमारे दर्शकों को बता रहे हैं। अब आपकी मांग क्या है, सभी से मैं एक फाइनल कमेंट चाहूंगी। सबसे पहले विशाल आपसे।
मैम, हमारी मांग यही है कि यदि हम तिरंगा फहराने, भारत का हम हो या कोई भी हो, यदि तिरंगा फहराने जाता है तो उसको पूर्ण, चाहे वो राज्य सरकार हो, चाहे भारत सरकार हो, चाहे वहां के नागरिक हो, वो पूर्ण रूप से उसका समर्थन करें।
हम्म। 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 समर्थन करें, सहयोग करें। चलिए आपसे भी आशुतोष जी। हम्म।
जी, हम हम मैं ये कहना चाहता हूँ, वहाँ जो पुलिस थी वो ऐसा नहीं लग रहा था कि वो मिलिटेंसी के खिलाफ है, वो उसके साथ सहानुभूति दिखा रहे थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने उनकी बातों से हमें लग रहा था वो उनके साथ सहानुभूति दिखा रहे हैं। और हमारे साथ जिस तरह से वो पेश आ रहे थे, हमें जिस जिस तरह से वो तिरंगा वाला बोल रहे थे, तो उनका जो व्यवहार था, तो उसके खिलाफ हम चाहते हैं कि उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने जिस तरह से हमारे साथ व्यवहार किया, हमारे साथ मारपीट की, ऐसा ऐसा लग रहा था कि जानवरों के साथ वो मारपीट कर रहे हो।
ये दिखाता है कि कश्मीर के अंदर किस तरीके के हालातों को वो लोग जन, जन्म दे रहे हैं। अमन आपसे।
मैम, सब में बड़ी बात है कि वो पुलिस वाले बाहर के लोगों को घुसा के हमारी मार पिटाई हुई।
हम्म।
उधर एक विधायक का नाम ले रहे थे, मुझे इतना तो
इंजीनियर राशिद जो इन्होंने बताया अभी,
जी।
हाँ हाँ उनका नाम ले रहे थे, बोल रहे थे अगर उनको पता चल गया तो वो तुम्हें बिल्कुल जान से मार देंगे, हम भी कुछ नहीं कर सकते उसमें।
हाँ वो ही है।
हम्म सौरभ आपसे फाइनल कमेंट।
जी, मैं पहले तो ये कहूँगा जी, क्योंकि वहाँ की जो पुलिस है, जम्मू कश्मीर पुलिस है, सबसे पहले तो उसने हमारा जो तिरंगा है, तिरंगा का अपमान किया, उसे जलाने की कोशिश की, पैरों में कुचला।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो मैं चाहूँगा भारत सरकार से सबसे पहले तो उन पर यह कार्रवाई की जाए।
चलिए, उनके ऊपर कार्रवाई होने की जरूरत।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ चर्चा में शामिल होने के लिए। स्थानीय लोग ही जब आतंकी बन जाए और पुलिस वाले जब आतंकवादियों का संरक्षण करने लगे तो आप खुद जानते हैं कि भारत की तस्वीर क्या होगी। कश्मीर भारत का हिस्सा है और हर व्यक्ति को आजादी है कश्मीर जाकर लाल चौक पर तिरंगा फहराने की। किसी को अधिकार नहीं है कि इन देशभक्तों को रोके। इसके साथ ही नाम से किसी की पहचान नहीं करी जानी चाहिए, लेकिन हरकतें बताती हैं कि आप क्या सीख कर आए हैं। लाउड स्पीकर की आवाज से एक होकर पत्थर उठाने वाले लोग ये कभी नहीं समझ पाएंगे कि लाल चौक पर तिरंगा फहराना किस गर्व की तरह से हमारी हौसला अफजाई करता है। इसी के साथ दीजिए मुझे इजाजत, लेकिन तमाम बड़ी खबरों के लिए आप जुड़े रहिए सुदर्शन न्यूज के साथ। जय हिंद।